Everyone, welcome back to Awakening Classes. As JKSSB VLW exam is approaching and students are demanding sir science and tech related एक वीडियो होनी चाहिए, तो आज आपके लिए साइंस एंड टेक के लास्ट वन ईयर में जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे उनको हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि मोस्टली चांसेस है कि साइंस एंड टेक का क्वेश्चन जो है करंट अफेयर रिलेटेड ही आएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखो हम लेक्चर को इस तरह से करेंगे, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं लेनी है, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन लेनी है जो एग्जाम रेलिवेंट है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा कौन सा कोई नया मिशन है या कोई आ, स्कीम है साइंस एंड टेक रिलेटेड या कोई बीमारी है साइंस एंड टेक रिलेटेड, तो वो क्या है, किसने उसकी वैक्सीन बनाई है, दिस दैट, ऐसे करके हम डिस्कस करेंगे। कंप्लीटली फैक्चुअल रखेंगे फ्रॉम एग्जाम परस्पेक्टिव। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। The very first point is, देखो एक काम और करना, एक पेन नोटबुक लेके बैठना, मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आपको साथ में देता रहूंगा, तो एक ही बार प्रिपेयर कर लो, बाकी उसके बाद रिवाइज करने की भी जरूरत ना पड़े, ठीक है। The first point is Jupiter third. देखो जुपिटर थर्ड स्पेस एक्स ने लॉन्च करा है, इलॉन मस्क की कंपनी है, आपको पता है स्पेस कंपनी है, उसने लॉन्च करा है जुपिटर थर्ड को। अब आपको तीन चीजें यहां पर पता होनी चाहिए। एक तो जुपिटर थर्ड किसने लॉन्च करा, तो स्पेस एक्स ने लॉन्च करा। और जुपिटर थर्ड है क्या, देखो जुपिटर थर्ड है वर्ल्ड की लार्जेस्ट वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट, ठीक है, प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट। देखो कम्युनिकेशन सैटेलाइट तो गवर्नमेंट्स भी छोड़ती हैं, इंडिया की भी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जैसे जी सैट वगैरह हो गया, बट अगर हम बात करें वर्ल्ड की लार्जेस्ट अगर कोई प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट है तो वो कौन सी है, जुपिटर थ्री है, ठीक है। और किसने इसको लॉन्च करा है, इसको लॉन्च करा है स्पेस एक्स ने। ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है, बस इतना ही याद रखना है। रेलिवेंट इंफॉर्मेशन लेनी है किसी के लिए, जो इंडिया के रिलेटेड कुछ साइंस एंड टेक में पोर्शन होगा उसको इन डेप्थ थोड़ा देख लेंगे, बट जो वर्ल्ड के करस्पॉन्डिंग है उनका आपको सिर्फ पता होना चाहिए वो चीज़ क्या है, किसने उसको लॉन्च करा और वो किसके लिए है। बस ये तीन चीजें ही अगर आप याद रखोगे that is more than sufficient for your exam. Next is Aditya L one mission. देखो आदित्य एल वन मिशन क्या है, ये इंडिया का मिशन है। किसने लॉन्च करा होगा, तो इसरो ने लॉन्च करा होगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने इसको लॉन्च करा है। और ये क्या है, ये बेसिकली एक सन मिशन है, मतलब ये इंडिया की पहली, याद रखना इंडिया की फर्स्ट स्पेस बेस्ड ऑब्जर्वेटरी है सन को स्टडी करने के लिए। मतलब स्पेस में हमने एक ऑब्जर्वेटरी लगाई है जिसमें हम सन को स्टडी करेंगे, सन के कोरोना को स्टडी करेंगे, जो आउटर पोर्शन है उसकी स्टडी के लिए ही बेसिकली हमने आदित्य एल वन मिशन को लॉन्च करा। L one stand for Lagrange one, ये एक पॉइंट होता है स्पेस में, हमने स्पेस को पॉइंट्स में डिवाइड करा हुआ है, Lagrange one, Lagrange two, Lagrange three, जहां पर हम सैटेलाइट को प्लेस करते हैं। तो आदित्य एल वन कौन सा मिशन है, एक सन मिशन है। किसने लॉन्च करा, इसरो ने लॉन्च करा। और ये क्या है, बेसिकली सन के कोरोना को स्टडी करने के लिए हमने इस मिशन को लॉन्च करा है, ठीक है। I hope this is clear to you. Third point पे मूव करते हैं।
चंद्रयान थ्री मिशन, ये तो सबको पता होगा, चंद्रयान टू मिशन हमने पहले लॉन्च करा था बट वो अनसक्सेसफुल रहा, मतलब लैंड वो प्रॉपरली नहीं कर पाया, उसका जो मॉड्यूल था बाहर वाला जो ऑर्बिटर था वो ठीक चल रहा था बट वो लैंड नहीं प्रॉपरली करके पाए, कर पाया, जिसकी वजह से हमारा रोवर जो है प्रज्ञान वो उल्टा हो गया था, ये आप सबको पता है। उसके लिए उसके बाद हमने चंद्रयान थ्री मिशन लॉन्च करा। चंद्रयान थ्री मिशन की खासियत ये है कि इसको लॉन्च किसने करा, तो इसरो ने लॉन्च करा, ये आप सबको पता है। ये वर्ल्ड का फर्स्ट मिशन है जो सॉफ्ट लैंड कर रहा था साउथ पोल ऑफ मून में। देखो साउथ पोल ऑफ मून में लैंड करने वाला वर्ल्ड का ये पहला मिशन है, ये चीज आपने याद रखनी है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. देखो यहाँ पर जो चंद्रयान थ्री था इसमें तीन कंपोनेंट हैं, तीन कंपोनेंट थे इसके। एक तो लैंडर था, ठीक है, लैंडर था जिसका नाम विक्रम था, एक तो रोवर था जिसका नाम प्रज्ञान था, ठीक है, और एक प्रोपल्शन मॉड्यूल था, एक प्रोपल्शन मॉड्यूल था। ये तीन चीजें, मतलब प्रोपल्शन मॉड्यूल का मतलब है जो इसको प्रोपल्शन मतलब स्पीड प्रोवाइड करने का काम करता है। तो तीन कंपोनेंट थे चंद्रयान, मेन कंपोनेंट थे चंद्रयान थ्री मिशन के। तो चंद्रयान थ्री मिशन की बात करें, ये वर्ल्ड का पहला मिशन था जि-, जिसने सॉफ्ट लैंड करा था मून के साउथ पोल में। ये याद रखना, वर्ल्ड का पहला मिशन है जिसने मून के साउथ, ऐसे तो मून पे, अ, सॉ-, सॉफ्ट लैंडिंग करने वाले और कंट्रीज भी हैं, बट साउथ पोल पे करने वाला इंडिया का पहला मिशन जो है चंद्रयान थ्री ही है, ठीक है। Next important point is Vyom Mitra क्या है। देखो इंडिया ने अभी रिसेंटली क्या करना है, 2024 में गगनयान मिशन को लॉन्च करना है, ठीक है, गगनयान मिशन को लॉन्च करना है। गगनयान मिशन क्या है, इसरो का ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन है, मतलब हम स्पेस में ह्यूमंस को भेजेंगे। अभी तक हमने ह्यूमंस को स्पेस में नहीं भेजा है, इसलिए हम गगनयान मिशन लॉन्च करने जा रहे हैं जिसमें हम ह्यूमंस को स्पेस में भेजेंगे। ये इसरो का मिशन है, 2024 में ये लॉन्च होना है, ठीक है। इंडिया कोई पहली कंट्री नहीं है जो ये स्पेस मिशन कर रही है, ह्यूमन स्पेस मिशन। इससे पहले भी तीन कंट्रीज ऐसा काम कर चुकी हैं, ये भी पता होना चाहिए आपको किस किसने ऐसा काम करा हुआ है। यूएसए ने करा हुआ है, रशिया ने करा हुआ है और चाइना ने करा हुआ है। ये तीन कंट्रीज ऑलरेडी जो है स्पेस में ह्यूमन भेज चुकी है, ठीक है। अब इंडिया ने भी ह्यूमंस को स्पेस में भेजना है। ह्यूमंस को स्पेस में भेजने के साथ साथ इंडिया जो है एक लेडी रोबोट को भी भेजेगी। इंडिया एक लेडी रोबोट को भेजेगी, उस लेडी रोबोट का नाम ही व्योम मित्र है, ठीक है। ये आपने याद, उस लेडी रोबोट जो हमने ह्यूमंस के साथ भेजना है स्पेस में, उसका ही नाम व्योम मित्र है, ये चीज आपने याद रखनी है। यहाँ पर दो वर्ड है, व्योम और मित्र। व्योम का मतलब होता है स्पेस और मित्र का मतलब होता है फ्रेंड, मित्र का मतलब होता है फ्रेंड। तो व्योम मित्र का मतलब क्या हो गया, स्पेस फ्रेंड। ये एक लेडी रोबोट है गगनयान मिशन के लिए, जो इंडिया ने गगनयान मिशन लॉन्च करना है जिसमें ह्यूमंस को भेजना है, उसके साथ व्योम मित्र को भी, एक लेडी रोबोट को भी भेजना है। इंडिया फर्स्ट कंट्री नहीं है जो ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन कर रही है, इससे पहले यूएसए, रशिया, चाइना ऑलरेडी ये मिशन जो है कंडक्ट कर चुके हैं, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। I hope this is clear to you. Next move करते हैं, मिशन ल्यूसी। मिशन ल्यूसी जो है, पहली बात ये मिशन ल्यूसी किसका मिशन है, तो आपने याद रखना मिशन ल्यूसी जो है नासा का मिशन है। किसके लिए लॉन्च करा नासा ने, to explore Jupiter Trojan asteroid. देखो जुपिटर जो हमारा प्लेनेट है उसमें एक एस्ट्रॉइड है ट्रोजन एस्ट्रॉइड, इसको स्टडी करने के लिए, इसको एक्सप्लोर करने के लिए लूसी मिशन जो है वो लॉन्च करा है। किसने लॉन्च करा है? नासा ने लॉन्च करा है। ये चीज आपने, आपको पता होनी चाहिए। नासा कौन सी कंट्री की स्पेस एजेंसी है? तो यूएसए की स्पेस एजेंसी है, ये चीज आप सबको पता है। देखो जो बाहर वाली कंट्रीज के वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, उनका सिर्फ आपको पता होना चाहिए वो मिशन किस कंट्री के साथ एसोसिएटेड है या किस स्पेस एजेंसी के साथ एसोसिएटेड है या किस प्लेनेट के लिए, बस that is sufficient for your exam. और ना साइंस एंड टेक के रिलेटेड मैंने एक दो लेक्चर पहले भी लाए हुए हैं करंट अफेयर्स के रिलेटेड और साइंस एंड टेक पोर्शन, वो मैं वापस शेयर कर दूंगा, कमेंट, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, वो जरूर देख लेना, क्योंकि आपको पता है JKSSB के लिए करंट अफेयर कोई दो तीन महीने पहला करंट अफेयर नहीं होता, वो काफी पहले वाला करंट अफेयर भी पूछ रहे हैं। छोटी सी वीडियो होगी, आप देख लोगे, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। Next is Artemis second. Artemis mission जो है वो मून मिशन है नासा का, इतना याद रखना है, एक मून के लिए मिशन है नासा का, ये चीज आपने याद रखनी है। आर्टेमिस सेकंड मिशन क्या है? एक मून मिशन है, किसका है? नासा का। उसके बाद थ्री डी प्रिंटिंग के लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो थ्री डी क्या है? एक प्रिंटेड क्रायोजेनिक इंजन है जो स्काई रूट एरोस्पेस जो है हमारा एक स्टार्टअप है उसने लॉन्च करा है, ठीक है। एक थ्री डी प्रिंटिंग मतलब थ्री डी स्ट्रक्चर बनाने के लिए, थ्री डी प्रिंटेड स्ट्रक्चर बनाने के लिए एक क्रायोजेनिक इंजन जो है वो टेस्ट फायर करा है किसने? स्काई रूट एरोस्पेस ने। स्काई रूट एरोस्पेस ने इसको करा है। स्काई रूट एरोस्पेस इंडिया का एक स्पेस की फील्ड में एक स्टार्टअप है, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। तो three D printed cryogenic engine किसने टेस्ट फायर करा है रिसेंटली? तो हमारे स्काई रूट एरोस्पेस ने जो है इसको रिसेंटली टेस्ट फायर करा है, ये पॉइंट आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में मूव करते हैं, चैट जीपीटी। तो अभी चैट जीपीटी का टाइम चला है, इवन जो हमने अपनी वेबसाइट बनाई है वो भी चैट जीपीटी की हेल्प से ही बहुत ज्यादा हेल्प ली है इससे। तो चैट जीपीटी क्या है? देखो चैट जीपीटी की आपको फुल फॉर्म भी पूछ सकता है, ये बहुत न्यूज में है, तो चैट जीपीटी को आप इग्नोर नहीं कर सकते। मैं इसकी इंफॉर्मेशन, इसकी फुल फॉर्म लिख लेता हूँ। चैट जीपीटी की फुल फॉर्म है चैट जनरेटिव, चैट को जनरेट करने वाला प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर, जिसके प्री ट्रेंड है मतलब पहले से ही उसमें इंफॉर्मेशन पड़ी हुई है, प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर, ठीक है, प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर, ये इसकी फुल फॉर्म है, ये आपने याद रखनी है। चैट जीपीटी की फुल फॉर्म क्या है? Chat generative pre trained transformer. देखो इस चैट जीपीटी को किसने बनाया है? ओपन एआई ने। ओपन एआई क्या है? देखो ओपन एआई क्या है, एक कंपनी है जिसने इसको बनाया है और इसको बैकिंग है माइक्रोसॉफ्ट की, ठीक है। इस कंपनी को कौन बैक कर रहा है? माइक्रोसॉफ्ट बैक कर रहा है। तो चैट जीपीटी क्या है? चैट जीपीटी सबसे पहले ओपन आई ने बनाया। ये एक तरह का टूल है, एक ऐप है जिसमें आप अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप लिखोगे तो उसके रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है। इवन अगर आपको कोई प्रोग्राम चाहिए, कोई सॉफ्टवेयर चाहिए, आप उसके रिलेटेड भी लिखोगे तो वो भी इंफॉर्मेशन आपको निकल जाएगी। और ये प्री ट्रेंड है, पहले ही इसमें डेटा जो है वो हर जगह से डेटा जो है कलेक्ट करके यहाँ पर इन्होंने ऑलरेडी डाला हुआ है चैट जीपीटी में। अब इसका एक अल्टरनेटिव बनाया है गूगल ने, ठीक है, ये याद रखना, ये भी पूछ सकता है। इसका एक अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव और we can say clone, मतलब जो काम चैट जीपीटी करता है वो गूगल का बार्ड भी करेगा। तो जो अगर आपको कोई एग्जाम में पूछ ले कि चैट जीपीटी का क्लोन कौन सा? क्लोन होता है सेम वही काम करने वाली चीज, वो गूगल ने क्या बनाया है, बार्ड बनाया है, ये चीज भी आपने याद रखना है, ठीक है। ये एआई बेस्ड चैट बॉट है, तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। सिंपल है, वन वन लाइन में देख लें। चैट जीपीटी क्या है? Chat generative pre trained transformer, open AI ने बनाया, ओपन एआई की बैकिंग माइक्रोसॉफ्ट से है। इसी तरह गूगल ने इसका क्लोन या अल्टरनेटिव बनाया जिसका नाम है बार्ड, ठीक है, बार्ड है, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं। Next is JUICE mission. JUICE mission, JUICE की फुल फॉर्म है Jupiter icy moons explorer. Jupiter के आईसी मून को एक्सप्लोर करने के लिए एक मिशन है जूस मिशन। आपको सिर्फ याद रखना कि जूस मिशन जो है वो कौन सी कंट्री का मिशन है, तो ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी, जो यूरोप की स्पेस एजेंसी है, जूस मिशन उसका मिशन है। और ये किसके रिलेटेड है? जुपिटर के मून्स को, आईसी मून्स को एक्सप्लोर करने के लिए ये मिशन है। सिंपल एज इट इज, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं स्काई हॉक। स्काई हॉक क्या है? देखो, इंडिया का पहला फाइव जी इनेबल्ड ड्रोन है। फाइव जी टेक्नोलॉजी को, फाइव जी की टेक्नोलॉजी से चलने वाला इंडिया का पहला जो है फाइव जी इनेबल्ड ड्रोन है, उसका नाम क्या है? स्काई हॉक, ठीक है, स्काई हॉक। और इसको डेवलप किसने करा है? ये आईजी ड्रोन है। आईजी ड्रोन जो है एक कंपनी है, इसने इसको डेवलप किया। इंडिया का एक स्टार्टअप है। देखो, स्टार्टअप स्पेस फील्ड में स्टार्ट हुए तो कितना काम कर रहे हैं, चाहे वो स्काई रूट एरोस्पेस हो, आप आईजी ड्रोन्स देख रहे हो। तो स्काई हॉक क्या है? इंडिया का पहला फाइव जी इनेबल्ड ड्रोन है। इसको डेवलप करा है किसने? आईजी, एक स्टार्टअप है आईजी ड्रोन। अब इसकी खासियत पता है क्या है? जो हमारे पास पहले ड्रोन होते थे ना, वो क्या करते थे, हमें पहले ड्रोन को ऐसे चलाना पड़ता है जस्ट लाइक एरोप्लेन, और फिर यहाँ से ये लिफ्ट होते थे, ठीक है। पहले उनको हॉरिजॉन्टली मूव करना पड़ता है, देन वो लिफ्ट होके जैसे एरोप्लेन करता है बर्नौलीज थ्योरम पे। बट ये एक वर्टिकली टेक ऑफ और लैंडिंग की फैसिलिटी है इसमें, मतलब जहां पर आप रखोगे, चाहे एक जंगल में कहीं पर प्लेस पे है, यहीं से ये वर्टिकली टेक ऑफ भी कर सकता है और वर्टिकली लैंड भी कर सकता है। स्काई हॉक की ये खासियत है, ये चीज आपको याद रखनी है। This is very important for your exam. तो स्काई हॉक जो है वो किसने डेवलप करा है? आईजी ड्रोन ने करा है, एक स्टार्टअप है और इंडिया का पहला फाइव जी इनेबल्ड ड्रोन है, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं शुक्रयान वन। तो अगर आपको इंडियन माइथोलॉजी हिंदू की पता है तो आपको पता है शुक्रयान किसको बोलते हैं, वीनस को बोलते हैं। तो शुक्रयान वन किसका मिशन है? वीनस का मिशन है, जो अभी लॉन्च होना है। इसरो इसको लॉन्च करा, करेगा 2031 में, ये चीज आपको याद रखनी है, 2031 में। तो शुक्रयान वन मिशन क्या है? एक वीनस मिशन है जो अभी लॉन्च होना है, और किसने लॉन्च करना है? इसरो ने करना है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने करना है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। Next important is DART mission. ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकता है डार्ट मिशन। देखो ये इंडिया का मिशन नहीं है, इसरो का मिशन नहीं है, बट तब भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये इसकी फुल फॉर्म क्या होती है डार्ट की? डबल एस्टेरॉइड रीडायरेक्शन टेस्ट। अब देखो अर्थ जो है आपको पता है रिवॉल्व कर रही है सन के आगे पीछे, और बहुत सारे एस्टेरॉइड भी हैं जो भी रिवॉल्व कर रहे होते हैं, कोई अर्थ के आगे पीछे रिवॉल्व कर रहा है, कोई सन के आगे पीछे रिवॉल्व कर रहा है। अगर वो एस्टेरॉइड जो है अर्थ के साथ टकरा जाते हैं तो अर्थ में बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। इसीलिए ये मिशन लॉन्च करा गया डार्ट मिशन, जिस मिशन में क्या किया जाएगा, अगर कोई एस्टेरॉइड अर्थ की तरफ आएगा तो उसको क्या है, हम उसको उसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो यही डार्ट मिशन था नासा का।
इसमें उन्होंने क्या करा, एक रीडायरेक्ट करा था, मतलब डायरेक्शन चेंज करी एक एस्ट्रॉइड की। कौन से एस्ट्रॉइड की डायरेक्शन चेंज हुई थी? डिमॉर्फर की। डिमॉर्फर जो है एक एस्ट्रॉइड है जिसकी डायरेक्शन जो है चेंज करी थी नासा ने, कौन से मिशन के तहत? डार्ट मिशन के तहत। ये चीज आपने याद रखनी है। तो ये इंडिया वर्ल्ड का पहला प्लानिटरी डिफेंस सिस्टम है, मतलब प्लैनेट को बचाने के लिए फ्रॉम एस्ट्रॉइड, तो एस्ट्रॉइड के कोलिजन से बचाने के लिए मिशन है, ठीक है। और यहाँ पर कौन सा मेथड यूज हो रहा है? काइनेटिक इंपैक्ट मेथड का। मेथड क्या है ये पता होना जरूरी नहीं है, बट मेथड का नाम जो है वो आपको पता होना चाहिए, यही रेलिवेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। आई होप डार्ट मिशन आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट is हकुटो मिशन या हकोटो मिशन, ये एक जापानीज वर्ड है, तो ये एक जापानीज मिशन है मून के लिए, इतना याद रखना, ये जापानीज मिशन है मून के लिए। और जापान की एक स्टार्टअप है, स्टार्टअप का नाम है इन स्पेस इंक, ठीक है, इन स्पेस इंक, ये एक जापानीज स्टार्टअप है, उन्होंने एक मिशन लॉन्च करा मून के लिए जिसका नाम है हकुटो मिशन। इंपॉर्टेंट क्या हुआ है कि ये जापान की पहली ऐसी जो प्राइवेट हम स्टार्टअप बोल सकते हैं जिन्होंने एक कोई मिशन लॉन्च करा है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। इन्होंने ये बनाया तो है हकाटो मिशन उसके लिए, मून के लिए, बट किस रॉकेट के थ्रू इन्होंने लॉन्च करा, तो वो स्पेस एक्स का ही फॉल्कन 9 रॉकेट, सबसे बड़ा जो रॉकेट है स्पेस एक्स का फॉल्कन 9 है। ये भी पूछ रहे थे कि फॉल्कन 9 कौन सी स्पेस एजेंसी का रॉकेट है, तो वो स्पेस एक्स का है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। जैसे इंडिया का गगन मार्क 3 है, M K three, G S L V, G S L V mark three, तो इंडिया का सबसे बड़ा, इंडिया का बाहुबली इसको कहा जाता है, ठीक है, तो ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। Next important point is India first privately developed rocket Vikram S. देखो इंडिया का पहला प्राइवेटली कोई रॉकेट डेवलप किया गया है तो उसका नाम है विक्रम एस। विक्रम एस मतलब विक्रम साराभाई जी के नाम पे है। विक्रम साराभाई कौन थे? उनको बोला जाता है founder of Indian space programme. Indian space programme को स्टार्ट करने का काम किसने करा था? विक्रम साराभाई जी ने ही करा था, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। तो ये इंडिया का पहला प्राइवेटली डेवलप्ड अगर हम रॉकेट है उसकी बात करते हैं। और एक हैदराबाद बेस्ड स्टार्टअप कंपनी है, अभी हमने उसका नाम लिया था स्काई रूट एरोस्पेस, उन्होंने ही बनाया। तो दो चीजें आपने याद रखनी है, इंडिया का पहला जो प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट है वो कौन सा है? विक्रम एस रॉकेट, विक्रम साराभाई जी के नाम पे है। विक्रम साराभाई जी को founder of Indian space programme बोला जाता है और ये एक हैदराबाद बेस्ड स्टार्टअप ने बनाया जिसका नाम है स्काई रूट एरोस्पेस, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे मूव करते हैं, नाविक। देखो नाविक जो है इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकता है। नाविक की फुल फॉर्म है नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टलेशन। देखो नाविक क्या है, जैसे जीपीएस है ना, अगर आपने किसी की लोकेशन ट्रेस करनी हो, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, ये वर्ल्ड का है, बट अगर रीजनल, किसी रीजन में अगर आपको स्पेस में पता करना है, किसी की लोकेशन देखनी हो, तो आप इंडिया में नाविक का यूज कर सकते हो। नाविक क्या है, एक किस्म का रीजनल सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है, रीजनल सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है, इंडिया का अपना है, ऑटोनॉमस है, ठीक है। और इसको इस्टेब्लिश और मेंटेन किसने करा है? इसरो ने करा है, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली हमने सेवन सैटेलाइट्स का यूज करा है, सेवन सैटेलाइट का यूज करके ही हम नेविगेशन को क्या कर रहे हैं, इंडिया में ला रहे हैं। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, रिसेंटली किसी एग्जाम में पूछा गया था, किसी सेंटर के एग्जाम में पूछा गया था कि क्या नाविक जो है सिर्फ इंडिया को ही नेविगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकता है, तो इसका आंसर रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि जो नाविक है वो इंडिया की बाउंड्रीज तो है ही है, इंडिया की बाउंड्रीज के बाहर 1500 किलोमीटर एक्सटेंड तक जो है ये नेविगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकता है। मतलब इंडिया की टेरिटोरियल बाउंड्री से 1500 किलोमीटर बाहर की रेंज में भी नाविक, नाविक जो है वो काम कर सकता है। ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। तो ये सिर्फ इंडिया तक कन्फाइंड नहीं है, हमारे साथ वाली कंट्री भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान, इन सबको भी हम जो है नाविक की हेल्प से प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। Next is India's first dark sky reserve. India की पहली डार्क स्काई रिजर्व जो है वो कहां पर ओपन हो रही है? लद्दाख के हैनले में। डार्क स्काई रिजर्व मतलब क्या है कि स्पेस को देखने के लिए बनाया जा रहा है इसको, और ऐसी जगह पे रखा जाता है जहां पर जो है, देखो डार्क स्काई रिजर्व को हैनले लद्दाख में बनाने के कुछ रीजन है। पहली बात यह है कि वहां पर क्लीन स्काई होता है, ठीक है, इतना फ्रॉस्ट वो वाला नहीं होता है इस एरिया में। और दूसरी बात वहां पर क्या है कि रिमोट एरिया है और इसीलिए ये भी बेनिफिशियल होता है, एक्स्ट्रा लाइट्स नहीं है तो आप स्काई को ऑब्जर्व ईजिली कर सकते हो। तो इस पॉइंट के लिए भी आपने डार्क स्काई रिजर्व जो है लद्दाख में, इसका नाम याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे मूव करते हैं, इसरोज वर्चुअल स्पेस म्यूजियम। देखो स्पार्क क्या है आपको एग्जाम में पूछ सकता है। स्पार्क इसरो का वर्चुअल स्पेस म्यूजियम है। मतलब क्या हुआ, आजादी का अमृत महोत्सव हमने सेलिब्रेट करा सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस को, आप सबको पता है। उसकी खुशी में इसरो ने क्या बनाया, इसरो ने एक स्पार्क जो है एक स्पेस म्यूजियम बनाया, जिसमें इसरो ने जितने भी आज तक मिशन लॉन्च करे हैं वगैरह उनके बारे में बताएगा। मतलब आप वहां पर जाकर म्यूजियम को एक्सप्रेस जो है म्यूजियम में जाकर उन चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो कि जो इसरो ने है वो क्या क्या किस किस फील्ड में काम कर रहा है। ये किसने लॉन्च करा था, ये हमारे जो इसरो के चेयरमैन हैं एस सोमनाथ जी, उन्होंने लॉन्च करा था। ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो स्पार्क क्या है, स्पार्क एक वर्चुअल स्पेस म्यूजियम है, किसने डेवलप करा है, इसरो ने डेवलप करा। आप मुझे ये बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कि ये कहाँ पर है, प्लेस भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो कहाँ पर है ये प्लेस आपने मुझे बताना है, ठीक है, this is very important. Next move करते हैं नूरी। सिर्फ याद रखना नूरी किसका मिशन है, तो साउथ कोरिया का फर्स्ट एवर स्पेस रॉकेट था नूरी, ठीक है। फर्स्ट एवर स्पेस रॉकेट था किसका, नूरी का। नूरी किसका है, साउथ कोरिया का था, बट ये फेल हो गया था लास्ट स्टेज में जाते जाते, तो बट आपको पता होना चाहिए ये फर्स्ट एवर स्पेस रॉकेट कौन सी कंट्री का था, तो साउथ कोरिया का था, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट इज आईएनएस विक्रांत, तो वेरी इंपॉर्टेंट, इंडिया का पहला इंडिजीनियसली एयरक्राफ्ट कैरियर, इंडिया का पहला इंडिजीनियसली डेवलप्ड, मतलब हमने खुद बनाया है एयरक्राफ्ट कैरियर, उसका नाम क्या है, आईएनएस विक्रांत। तो करेंटली इंडिया के दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, एक आईएनएस विक्रम आदित्य जो हमने रशिया से लिया और दूसरा आ गया आईएनएस विक्रांत। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। This is very simple, I hope this is clear to you. Next, new logo of Twitter. देखो ट्विटर का पहले लोगो क्या था, एक बर्ड थी ना लोगो में, अब उसको चेंज करके एलॉन मस्क ने क्या कर दिया, एक्स रख दिया ट्विटर का लोगो। तो ट्विटर का लोगो, न्यू लोगो क्या है, एक्स है, पहले क्या था, एक बर्ड थी। अब देखो ट्विटर का भी एक क्लोन बन गया है, ट्विटर का भी एक क्लोन, क्लोन मतलब उसका अल्टरनेटिव बना दिया। किसने बनाया? मेटा ने। मेटा क्या है? फेसबुक की पेरेंट कंपनी, मतलब फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन सब की पेरेंट कंपनी का नाम रखा गया ना मेटा, ये भी याद रखना, ये रिसेंट चेंज ही हुआ है एक साल में। तो ये मेटा जो है इसने बनाया एक थ्रेड। थ्रेड, थ्रेड किसका अल्टरनेटिव है? एग्जाम में पूछा जा सकता है थ्रेड किसका अल्टरनेटिव है? थ्रेड ट्विटर का अल्टरनेटिव। जैसे ट्विटर में आप फंक्शन परफॉर्म करते हो, इवन थ्रेड में उससे ज्यादा कुछ फंक्शन है, तो थ्रेड क्या है? ट्विटर का अल्टरनेटिव है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो लोगो किसका है? एक्स ट्विटर का लोगो है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Next is Akira. Akira is very important. Akira क्या है? एक रैंसमवेयर है। क्या है? एक रैंसमवेयर। रैंसमवेयर क्या होता है? मतलब एक तरह का मालवेयर है, मतलब एक तरह का वायरस ही है। अगर आपके फ़ोन में लगा दिया जाएगा, आपका डेटा जो है वो ले लिया जाएगा और फिर आपको बोला जाएगा कि आप कुछ पैसे दो क्रिप्टो करेंसी की फॉर्म में और फिर आपका वो डेटा छोड़ा जाएगा, अदरवाइज उसको लीक कर दिया जाएगा डार्क वेब में, ठीक है। तो अकीरा एक तरह का क्या है? रैंसमवेयर है। जो इंडिया की सर्ट इन है ना, उन्होंने अलर्ट करा था कि आप मतलब ये जो अकीरा है ये इवन एप्पल माइक्रोसॉफ्ट के जो इतने सिक्योर होते हैं उन पे भी जो है रैंसमवेयर वाला काम कर सकता था। तो सर्ट इन ने अलर्ट अभी थोड़ी देर पहले अनाउंस करा था अकीरा के। अब सर्ट इन क्या है? इंडिया की कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है। कहीं भी वायरस का अटैक होता है, थ्रेड होता है, तो सर्ट इन ही फंक्शन में आते हैं। तो इंडिया की computer emergency, Indian computer emergency response team, ये ministry of information and electronics MeitY ministry के अंदर आती है। ये चीज आपने याद रखना। किसके अंदर आती है? मेटी मिनिस्ट्री के अंदर, ministry of electronics and information technology, ठीक है। मेटी मिनिस्ट्री जो है इसके अंदर आती है, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट is सागर संपर्क। सागर संपर्क क्या है? Indigenous differential global navigation. देखो अगर जो हमारे पास जो हमारी इंडियन ओशन वाला रीजन है, अगर वहां पर कोई शिप जा रही है वो सेफली नेविगेट कर पाए और एफिशिएंट मूवमेंट हो वेसल्स की, ठीक है, कहां पर? ओशन एरिया में, तो उसके लिए हमारा एक सागर संपर्क जो है एक नेविगेशन सिस्टम है। तो सागर संपर्क क्या एक नेविगेशन सिस्टम है जो शिप्स के लिए है, ताकि जो हमारी शिप्स और वेसल्स हैं वो इजिली नेविगेट कर पाए, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। तो very simple. Next is Meta launch thread. तो मैंने आपको बता दिया मेटा ने थ्रेड लॉन्च करा जो एक अल्टरनेटिव है किसका? ट्विटर का। मेटा क्या है? फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन सबकी पेरेंट कंपनी है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट इज निसार, ये भी इंपॉर्टेंट है। निसार, निसार में N stand for NASA, I stand for ISRO. तो नासा और इसरो का सिंथेटिक अपर्चर रेडार निसार ये जो है 2024 में लॉन्च होना, होना है। ये क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो इसरो और नासा मिलकर जो है लॉन्च करेंगे। अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम के लिए, ठीक है। निसार क्या है? NASA ISRO synthetic aperture radar, ये क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो नासा और इसरो मिलकर और 2024 में इसको लॉन्च करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इज फ्रंटियर. देखो फ्रंटियर क्या है, देखो फ्रंटियर क्या है, फ्रंटियर एक सुपर कंप्यूटर है। किसका सुपर कंप्यूटर है? यूएसए का सुपर कंप्यूटर, यूएसए ने डेवलप करा है। ये बना है वर्ल्ड का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर। एक रिपोर्ट है top 500 list of world most powerful super computer, उसमें बोला गया है कि फ्रंटियर जो है यूएसए का वो सबसे फास्ट जो है वो सुपर कंप्यूटर है। अभी इसने किसको सरपास करा है? पहले फुगाकू था जो जापान का सुपर कंप्यूटर था, उसको फ्रंटियर ने अभी रिप्लेस कर दिया है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है।
Next is Pegasus. Pegasus तो न्यूज़ में चलता ही इंडिया में, जैसे कांग्रेस पार्टी है वो जो मेन गवर्नमेंट बीजेपी पार्टी पे आरोप लगाती है कि वो पेगासस सॉफ्टवेयर का यूज़ कर कर हमारी जो वाइटल इन्फॉर्मेशन है उनको ले रहे हैं, ठीक है। तो पेगासस सॉफ्टवेयर क्या है, एक तरह का स्पाईवेयर है, मतलब जासूसी करने के लिए एक सॉफ्टवेयर है एक तरह का। ये बेसिकली इसराइल बेस्ड सॉफ्टवेयर है, ये आप याद रखना, इसराइल बेस्ड सॉफ्टवेयर। पेगासस बहुत न्यूज़ में रहता है तो आपको पता होना चाहिए कि ये एक स्पाईवेयर, आपका कंप्यूटर पोर्शन भी है तो अकीरा और पेगासस के बारे में आपको पता होना चाहिए, और ये साइंस एंड टेक का पार्ट भी है, ठीक है। बार्ड गूगल ने बनाया, I have already explain to you. Bard जो है वो किसने बनाया है, गूगल ने बनाया है। जैसे चैट जीपीटी जो है ओपन एआई का है, बार्ड गूगल का है, ये भी क्या करेगा, एक चैट बॉट की तरह ही काम करेगा, ठीक है। नेक्स्ट इज जुगलबंदी। देखो ये इंपॉर्टेंट है जुगलबंदी। ये पहली बात जुगलबंदी किसने डेवलप करा है, माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप करा है। ये एक मल्टीलिंगुअल एआई चैटबॉट है, मतलब बहुत ज़्यादा लैंग्वेजेस में बताता है, सिर्फ इंग्लिश में आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, और भी बहुत ज़्यादा लैंग्वेजेस में इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। ये बेसिकली रूरल इंडिया को के लिए बनाया गया है ताकि रूरल एरिया के जो लोग हैं जो एक लैंग्वेज नहीं जानते पर्टिकुलरली फॉर एग्जांपल इंग्लिश, तो वो डिफरेंट लैंग्वेजेस में कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको एक्सेस कर पाए। इसके लिए जुगलबंदी माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप करा है फॉर रूरल इंडिया के लिए, ठीक है। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। Next is important point is Airavata. देखो ऐरावत क्या है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर है जिसको centre for development of advance computing Pune में इंस्टॉल किया गया, ठीक है। कहां पर इंस्टॉल किया गया है, सी डैक पुणे में। तो ऐरावत आपको एग्जाम में सिंपली पूछेगा ऐरावत क्या है, तो ऐरावत एक एआई बेस्ड सुपर कंप्यूटर है जिसको प्लेस किया गया है centre for development of advance computing C DAC Pune में, ठीक है, आपने ये याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इज, अब देख लेते हैं कुछ आ, हमारी वैक्सीन से रिलेटेड या डिसीज रिलेटेड देख लेते हैं। सबसे पहला इज इनकोवैक। देखो इनकोवैक क्या है, इनकोवैक इंडिया की पहली इंट्रानेजल कोविड वैक्सीन है, मतलब नेजल के थ्रू इसको कंज्यूम किया जाएगा, ठीक है। तो इन, पहली इंडिया की नेजल जो है वो वैक्सीन है, कोविड वैक्सीन है इनकोवैक, और किसने इसको डेवलप करा है, इसको भारत बायोटेक ने डेवलप करा है, ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। Next is Nikshay Mitra initiative. Nikshay Mitra initiative मतलब निक्षय मित्र इनिशिएटिव किसके रिलेटेड इनिशिएटिव आपने याद रखना है, टीबी के रिलेटेड। तो टीबी मुक्त भारत अभियान को ही निक्षय मित्र इनिशिएटिव कहते हैं, ये चीज आपने याद रखनी है। हमारा जो लक्ष्य है, हमारा जो टारगेट है वो ये है कि हमें इंडिया से टीबी को एलिमिनेट करना है 2025 तक। अब हम देखते हैं कि ये टारगेट अचीव हो पाता है या नहीं, बट इंडिया का टारगेट है बाय 2025 हमने क्या करना है, भारत को टीबी मुक्त करना है। इसी इनिशिएटिव का नाम है निक्षय मित्र इनिशिएटिव, ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। Next important is lumpy skin disease. आपको पता अभी रिसेंटली एक कैटल में डिसीज आई थी लंपी स्किन डिसीज, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा कैटल की डेथ हुई थी राजस्थान हरियाणा वाले पोर्शन में मेनली। तो लंपी स्किन डिसीज जो है एक इन्फेक्शन है कैटल की या वाटर बफेलो की, पॉक्स वायरस, ठीक है, एक पॉक्स वायरस है जिसका नाम है lumpy skin disease virus LSDV। एक पॉक्स वायरस है, आपने याद रखना है, मतलब ये एक वायरल डिसीज है जिसकी वजह से एक कैटल्स में दाने वगैरह निकल जाते हैं और उसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती थी। लंपी स्किन डिसीज पहली बार जो है एज एन एपिडेमिक महामारी कहाँ देखी गई थी, ज़ैम्बिया में देखी गई थी फॉर द फर्स्ट टाइम, ये आपको पता होना चाहिए। Next is nano urea. देखो नैनो यूरिया क्या है, पहले देखो, पहले हम जो यूरिया कंज्यूम करते थे हम जो अपने खेतों में यूरिया डालते थे वो आपको पता है व्हाइट कलर के ऐसे चीनी के ड्रॉपलेट्स, चीनी के ऐसे क्रिस्टल्स की तरह आते थे, ठीक है। अब उसको हमने रिड्यूस करके एक नैनो यूरिया ले आए, तो बहुत स्मॉल साइज का होता है, एक लिक्विड तरह का होगा, ठीक है। एक लिक्विड डब्बी जो है वो एक फोर्टी केजी जो बोरी है उसका काम करेगी, ठीक है। इसको डेवलप की, किसने करा? I F F C O ने डेवलप किया। I F F C O की फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ, Indian farmer fertiliser cooperative limited. इसकी फुल फॉर्म है Indian farmers fertiliser cooperative limited, cooperative limited. इन्होंने इसको क्या करा है, डेवलप करा है। ये बेसिकली जो कन्वेंशन यूरिया था पहले हम जो यूज करते थे उसका एक अल्टरनेटिव है, इसमें नाइट्रोजन का कंटेंट भी ज़्यादा और ये धीरे धीरे नाइट्रोजन जो है वो रिलीज करता है, जिसकी वजह से नाइट्रोजन एक ही टाइम जो है वो रिलीज होके अगर बारिश हो जाए तो पूरा यूरिया एक ही बार नाइट्रोजन निकल नहीं जाती है, इसका ये भी फायदा है, ठीक है। और इसको हम इजीली जो है स्प्रे कर सकते हैं क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में है। तो नैनो यूरिया के बारे में ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। Next is tomato flu. Flu में एफ एल यू होता है। टोमेटो फ्लू क्या है, देखो ये एक वायरल नेचर की डिसीज है, ठीक है, जिसका जो ह्यूमंस को होती है और जिसका ओरिजिन अभी नहीं पता। आपको पता है केरला एरिया में टोमेटो फ्लू के बहुत ज्यादा केसेस आए थे, ठीक है। उसके बाद टोमेटो फ्लू कौन कॉज करता है? कॉक्सैकी वायरस। तो वायरस का नाम याद रखना, कॉक्सैकी वायरस कॉज करता है। एंटेरो वायरस फैमिली से ये कॉक्सैकी वायरस बिलोंग करता है, ठीक है। इसने इसका नाम टोमेटो क्यों लिखा है? इसकी टोमेटो शेप्ड है, इस टोमेटो शेप जैसे टमाटर की शेप होती है ना, इसी तरह के रेड रैशेस हो जाते हैं इन्फेक्टेड इंडिविजुअल की बॉडी में, और ज़्यादातर ये बच्चों को जो है इफेक्ट करता है और इसकी वजह से बच्चों की डेथ भी हो जाती है। नियरली फाइव ईयर से कम एज वाले बच्चे जो हैं इनको टोमेटो फ्लू से बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। केरला में बहुत सारे केसेस देखे गए थे टोमेटो फ्लू के रिलेटेड, ठीक है। I hope this is clear to you. Next is world का लार्जेस्ट बैक्टीरिया। तो अभी डिस्कवर हुआ है वर्ल्ड का लार्जेस्ट सबसे बड़ा बैक्टीरिया, इसका नाम ये याद कर लेना, मैग्निफिका, मतलब ये लार्ज इन साइज है, थियोमार्गरेटा इसका नाम है, थियोमार्गरेटा मैग्निफिका, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट बैक्टीरिया है जो रिसेंटली डिस्कवर हुआ हो, ठीक है। उसके बाद मंकी पॉक्स की बात करते हैं। मंकी पॉक्स क्या है? मंकी पॉक्स भी एक वायरल, मतलब वायरस, वायरस की वजह से होता है, जूनोटिक डिसीज है। जूनोटिक डिसीज है मतलब एक ऐसी डिसीज जो एनिमल्स, बर्ड्स से ह्यूमंस में ट्रांसफर हो सकती है, उस डिसीज को बोलते हैं जूनोटिक डिसीज, ठीक है। प्राइमरी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में होती थी, सेंट्रल और वेस्ट अफ्रीका के। इसको मंकी पॉक्स वायरस कॉज करता है जो ऑर्थोमिक ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस से बिलोंग करता है, पॉक्स विरिडी फैमिली में। तो ये आपने इतना याद नहीं रखना है। तो मंकी पॉक्स वायरस जो है इसको कॉज करता है और ये एक वायरल जूनोटिक डिसीज है जो अफ्रीका और वेस्ट अफ्रीका वाले एरिया में, सेंट्रल अफ्रीका में पहले इनिशिएट हुई थी, ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इज अल्फा फोल्ड, ये इंपॉर्टेंट है। अल्फा फोल्ड क्या है? देखो AI based protein structure prediction tool है। देखो अगर सपोज करो आपने प्रोटीन के स्ट्रक्चर्स को स्टडी करना है, उसके लिए कंप्यूटर सिस्टम बनाया गया है, कंप्यूटर सिस्टम बनाया गया एआई बेस्ड कंप्यूटर सिस्टम है जिसका नाम है अल्फा फोल्ड, ठीक है। और ये कौन सा डीप न्यूरल नेटवर्क इस टेक्नोलॉजी को यूज करता है? डीप न्यूरल नेटवर्क टेक्नोलॉजी को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, हम प्रोटीन के स्ट्रक्चर को स्टडी कर सकते हैं, प्रोटीन के स्ट्रक्चर को स्टडी कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने ये बनाया अल्फा फोल्ड को, ठीक है।
एक डीप माइंड एक कंपनी है लंदन की, उन्होंने अनाउंस करा है कि उन्होंने three dimension structure near about 200 million protein का जो है थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर को स्टडी करा है। किसकी हेल्प से? अल्फा फोल्ड की हेल्प से, ठीक है, किसकी हेल्प से? अल्फा फोल्ड। अल्फा फोल्ड और डीप माइंड कंपनी, ये दोनों आपको पता होनी चाहिए ये एक प्रोटीन के स्ट्रक्चर को स्टडी करने के लिए। This is very important for your exam. देखो एक बार ना इन शॉर्ट दो मिनट में रिवाइज कर लेते हैं ये सारा जो हमने पढ़ा हुआ है। देखो जुपिटर थ्री मिशन किसका मिशन है? स्पेस एक्स का मिशन है, सिंपल है, स्पेस एक्स का मिशन है और ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, ठीक है। आदित्य एल वन मिशन जो है सन का मिशन है, इसरो ने लॉन्च करा है सन के कोरोना को स्टडी करने के लिए। चंद्रयान थ्री मिशन जो है मून की सॉफ्ट, जो हमारा साउथ पोल है वहां पर सॉफ्ट लैंडिंग का मिशन इसरो ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया था। व्योम मित्रा लेडी रोबोट है जो इंडिया का गगनयान मिशन है, जो space flight, human space flight है और इंडिया फोर्थ कंट्री बन जाएगा जिसने स्पेस में ह्यूमन को भेजा है। लूसी मिशन जो है नासा का मिशन है एक्सप्लोर करने के लिए जुपिटर के ट्रोजन एस्ट्रॉइड को। अर्थमीस सेकंड जो है मून मिशन है नासा का। Three D printed cryogenic engine जो है रिसेंटली टेस्ट फायर किसने करा है? स्काई रूट एरोस्पेस इंडिया का एक स्टार्टअप है, ठीक है। चैट जीपीटी ओपन आई है, इसी तरह बार्ड इसका अल्टरनेटिव गूगल जो है वो डेवलप कर रहा है। जूस मिशन जो है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का मिशन है, जूस के जो आईसी, जो जुपिटर के आईसी मून से उनको एक्सप्लोर करने के लिए। स्काई हॉक क्या है? इंडिया का फाइव जी इनेबल्ड ड्रोन है और किसने डेवलप करा है? एक स्टार्टअप है आईजी ड्रोन, उन्होंने डेवलप करा है। शुक्रयान वन वीनस मिशन है जो इसरो लॉन्च करेगा 2031 में। डार्ट मिशन एक इस तरह का मिशन है, फॉर एग्जांपल अगर कोई एस्ट्रॉइड जो है वो हमारे अर्थ किसी हमारे प्लेनेट की तरफ आए तो हम उसको रीडायरेक्ट कर सकते हैं। अभी रिसेंटली डेमार्फर को रीडायरेक्ट करा था, नासा ने लॉन्च करा था काइनेट काइनेटिक इंपैक्ट मेथड की हेल्प से। हकाटो मिशन एक जापान का मिशन है मून का, इनके एक इन स्पेस इंक जो है एक स्टार्टअप इसने लॉन्च करा था। इंडिया का पहला प्राइवेटली डेवलप्ड जो रॉकेट है वो कौन सा है? विक्रम एस रॉकेट और स्काई रूट एरोस्पेस ने ये डेवलप करा है। नावी क्या है? Navigation with Indian constellation, India का रीजनल नेविगेशन सिस्टम है। इंडिया की बाउंड्री से 1500 किलोमीटर बाहर तक भी ये अपनी जो सर्विसेज है वो प्रोवाइड कर सकता है। इंडिया का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ पर खुला है? लद्दाख के हैनले में। इसरो ने वर्चुअल स्पेस म्यूजियम स्पार्क जो है वो बनाया है, कहाँ पर बनाया आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। नूरी जो है साउथ कोरिया का पहला स्पेस रॉकेट था जिसका मिशन फेल हो गया था। आईएनएस विक्रांत इंडिया ने पहला इंडिजीनियसली एयरक्राफ्ट डेवलप करा है, एट प्रेजेंट दो चल रहे हैं। लोगो जो है ट्विटर का नया लोगो जो है वो एक्स है। अकीरा एक तरह का रैंसमवेयर है, ठीक है, सर्ट ने इसके बारे में अलर्ट घोषित किया था, ठीक है। सागर संपर्क जो है एक नेविगेशन सिस्टम है जो नेविगेशन प्रोवाइड करेगा, जो शिप्स और वेसल्स हैं वो सॉफ्टली मूव कर पाए पैसिफिक ओशन, इंडियन ओशन में, सॉरी। मेटा जो है उसने थ्रेड लॉन्च करा एक अल्टरनेटिव टू ट्विटर, ये आपको याद होना चाहिए। निसार क्या है? नासा और इसरो सिंथेटिक अपर्चर रेडार, ये क्या है? ये नासा और इसरो मिलकर एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो है जो रिसेंटली लॉन्च करेंगे। फ्रंटियर क्या है? वर्ल्ड का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर बन गया, यूएसए का है, जिसने जापान के फगाकू को रिप्लेस करा। पेगासस एक तरह का स्पाईवेयर है, इसराइल बेस्ड है। बार्ड गूगल ने डेवलप करा, बता दिया। जुगलबंदी क्या है? माइक्रोसॉफ्ट ने रूरल इंडिया के लिए मल्टीलिंगुअल एआई चैटबॉट जो है वो डेवलप करा है। ऐरावत क्या है? एआई सुपर कंप्यूटर है जो जिसको सीडैक पुणे में प्लेस किया गया। इंडिया की पहली इंटरनेशनल जो है नेशनल के through Covid vaccine Incovacc Bharat Biotech ने डेवलप करा।
निक्षय मित्र अभियान जो है ये प्रधानमंत्री का टीबी मुक्त अभियान है, जिसमें हमें टीबी को एलिमिनेट करना है 2025 तक। लंपी स्किन डिसीज एक वायरल डिसीज है और पहली बार ये जैम्बिया में देखी गई थी as an epidemic. Nano urea जो है एक लिक्विड फर्टिलाइजर है जिसको आईएफसीओ ने डेवलप करा है। टोमेटो फ्लू देखो कॉक्सैकी वायरस कॉज करता है, एंटेरो वायरस फैमिली से बिलोंग करता है। इसमें टोमेटो शेप के हमारे पास दाने हो जाते हैं स्किन पे और ये पाँच साल के कम एज वाले बच्चों को ज़्यादा इफेक्ट करता है। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट जो है बैक्टीरिया कौन सा है, इसका नाम है थियोमार्गेरिटा मैग्निफिका। और मंकी पॉक्स एक वायरल जूनोटिक डिसीज है, ये आपने याद रखना। अल्फा फोल्ड हमने देखा एआई बेस्ड प्रोटीन जो स्ट्रक्चर है उनको स्टडी करने के लिए इसको यूज़ किया जा रहा है, एक प्रिडिक्शन टूल है। और डीप माइंड ने कहा कि उन्होंने नियर अबाउट 200 मिलियन प्रोटीन्स को अभी स्टडी करा। I hope this is clear to you, this lecture will seem to be beneficial to you all. और अगर आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और शेयर करें। और इसकी जो पीडीएफ है हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देंगे और कल की पीडीएफ भी मैं शेयर कर दूंगा जो मैंने एक लेक्चर लाया था इंपॉर्टेंट, जो भी आपकी डिमांड पे था। तो आप JKSSB VLW exam के रिलेटेड अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे चैनल पे आपके लिए बहुत कंटेंट है, आप डिस्क्रिप्शन में जाएं। और साइंस एंड टेक पे मैंने ऑलरेडी एक दो वीडियो करंट अफेयर्स की रखी हुई है, तो वो भी आप देख सकते हो। मैं टेलीग्राम में भी उनका लिंक वापस शेयर कर दूंगा। और एक फ्री MOCK TEST हमने कंडक्ट करवाया है, आप वेबसाइट में जा सकते हैं awakening classes dot in, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप प्लेलिस्ट में जाना, मैंने वीडियोस में चार पांच दिन पहले उसके रिलेटेड एक पाँच मिनट की वीडियो डाली थी, आप किस तरह से इनरोल करके फ्री MOCK TEST का फायदा उठा सकते हो। और बाकी अगर आपको एक आधा MOCK TEST और भी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, we will work on it. और किसी वीडियो के रिलेटेड अगर आप चाहते हो कि जल्दी कोई वीडियो आए, कोई एक ऐसा टॉपिक है, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। This is it for today, thank you so much for watching.